नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि जिस तरीके से चुनावी माहौल के बीच में अलग-अलग बातें होती हैं, अलग-अलग रिश्ते नाते निकल करके आते हैं और ख़ास करके जो है अलग-अलग पहलुए दिखते हैं। इसी बीच में rajasthan की सियासत में भी कुछ ऐसा ही घमासान मचा हुआ है। यानी कि rajasthan की सियासत में जो है आज मुद्दा ये निकल करके सामने आ रहा है कि आखिरकार rajasthan की सियासत को बचाने के लिए क्यों नहीं जितने भी तमाम बड़े नेता हैं कोई हल निकालते हैं। क्योंकि देखिए दोनों सभी नेताओं का एक ही बयान आता है और उसी बीच में rahul gandhi का जो बयान है वो सबसे अहम नजरिए से देखा जा रहा है। ये माना जा रहा है कि यहाँ पर rahul gandhi के इस बयान से ये बात साफ हो गई है कि पायलट जो है वो अहम है पार्टी के लिए, पायलट का जाना जो है वो पार्टी के लिए सबसे बड़ा नुकसान होगा। ये बात rahul gandhi ने खुद साफ कर दिया है। आपको बता दें कि rahul gandhi का बीते दिनों एक बयान आया, उस बयान में वो साफ तौर पर पायलट को लेकर के एक बयान दे रहे थे, जिस बयान में उन्होंने कहा कि जितने गहलोत हमारे लिए बहुमूल्य है उतने ही पायलट भी हमारे लिए बहुमूल्य है, तो हमारे लिए दोनों नेता ही बहुमूल्य है और दोनों नेताओं के साथ ही हमें आगे चलना है। यानी कि सियासत में दोनों नेताओं को एक ही मयान में रखना है, लेकिन तलवार आपस में ना टकराए इसका ध्यान भी रखना है। ये बात rahul gandhi की बातों से बिल्कुल साफ हो जाता है। क्योंकि देखिए सियासी सरगर्मी है, rajasthan का चुनाव 2023 में होना है, उससे पहले rahul gandhi, मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, ये कोई भी नेता जो है कोई भी बड़ा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं और यही वजह है कि ना गहलोत को साइड करना चाहते हैं और ना ही पायलट को साइड करना चाहते हैं। लेकिन गहलोत वर्सेस पायलट की इस लड़ाई में rajasthan की सियासत कांग्रेस के हाथ से छूट रही है, शायद उस पर अभी उन लोगों का ध्यान गया नहीं है। फिलहाल अब आप लोगों से एक सवाल है कि गहलोत वर्सेस पायलट की इस लड़ाई को देख करके और पायलट के समर्थन में उतरे rahul gandhi को देख करके गहलोत का बड़ा एक्शन क्या हो सकता है? क्या वो एक्शन जो है वो त्याग पत्र वाला तो नहीं हो सकता है? क्योंकि त्याग पत्र यहाँ पर गहलोत दे चुके हैं सोनिया गांधी को और उस त्याग पत्र में जो है साफ साफ शब्दों में उन्होंने अपनी तरफ से जो है पार्टी से त्याग देने का बात कह दिया और उस बात को लेकर के बस पुष्टि करनी है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ सोनिया गांधी का एक सिग्नेचर और वो पार्टी से बाहर। देखना बेहद दिलचस्प होगा कि आखिरकार जो है क्या यहाँ पर गहलोत का इस्तीफा होना तय है या फिर पायलट का समर्थन जिस तरीके से rahul gandhi कर रहे हैं आगामी समय में वही मुख्यमंत्री होंगे। कमेंट सेशन में आप जरूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9NEWS।